Welcome to the channel. इस वीडियो में हम लोग ये देखेंगे कि कैसे हम लोग Windows 11 ऑपरेटिंग सिस्टम में Python के लेटेस्ट वर्जन को डाउनलोड करके Install कर सकते हैं। अभी जो नया Windows 11 ऑपरेटिंग सिस्टम आया है उसमें माइक्रोसॉफ्ट हमें Python को माइक्रोसॉफ्ट स्टोर से Install करने का ऑप्शन दे रहा है। उसकी वजह से Python और माइक्रोसॉफ्ट स्टोर के बीच में कुछ शॉर्टकट्स को माइक्रोसॉफ्ट ने Windows 11 ऑपरेटिंग सिस्टम में Install किया है। तो यहाँ पे इस वीडियो में मैं Python को माइक्रोसॉफ्ट स्टोर से Install नहीं करूँगा, मैं Python को ऑफिशियल website से मैनुअली Download करके Install करूँगा। तो उसकी वजह से पहले हमें क्या करना है, जो शॉर्टकट माइक्रोसॉफ्ट ने लगाया है Python और माइक्रोसॉफ्ट स्टोर के बीच में, उन्हें हमें रिमूव करना है। तो पहले हम लोग क्या करेंगे, स्टार्ट बटन के ऊपर क्लिक करेंगे, CMD टाइप करके कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करेंगे और यहाँ पे हम लोग टाइप करेंगे Python और उसके बाद अगर मैं एंटर बटन प्रेस करता हूँ तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये माइक्रोसॉफ्ट स्टोर को ओपन करता है और यहाँ से Python को Install करने के लिए ऑप्शन देता है। मुझे यहाँ से Install नहीं करना है तो मैं इसको क्लोज़ कर देता हूँ। यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट स्टोर इसलिए ओपन हुआ क्योंकि इस Computer में Python अभी इंस्टॉल्ड नहीं है और माइक्रोसॉफ्ट ने Python और ऐप स्टोर के बीच में शॉर्टकट Install किया है, उसकी वजह से माइक्रोसॉफ्ट स्टोर से Install करने का ऑप्शन दे रहा है। यहाँ पे हम लोग अभी टाइप करेंगे Python space minus minus version, तो ये कहता है Python यहाँ पे इंस्टॉल नहीं है। अगर आप लोग सिर्फ Python यहाँ पे एंटर करेंगे तो ऐप स्टोर से आपको Install करने का ऑप्शन दिया जाएगा, नहीं तो आप लोग यहाँ पे सेटिंग्स में जाके मैनेज ऐप एग्जीक्यूशन एलियासेस, यहाँ पे कुछ शॉर्टकट्स है उनको डिसेबल कर सकते हैं। तो पहले हम लोग ये काम करेंगे और बाद में Python को ऑफिशियल website से Download करके Install करेंगे। तो अभी मैं इसको क्लोज़ कर देता हूँ। तो अभी हम लोग स्टार्ट बटन के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम लोग सर्च करेंगे मैनेज ऐप एग्जीक्यूशन एलियासेस। तो यहाँ पे हमें system settings manage app execution aliases ये ऑप्शन देखने को मिलता है। हम लोग इसके ऊपर क्लिक करके इसको ओपन करेंगे। यहाँ पे हम लोग कुछ शॉर्टकट्स को देख सकते हैं। यहाँ पे हमें इंटरेस्ट है app installer python dot E X E, app installer python three dot E X E, ये दोनों ऑन है तो हम लोग इनको ऑफ करेंगे और उसके बाद हम लोग ये जो सेटिंग्स ऐप ओपन हो गया है इसको क्लोज़ करेंगे। तो हमने क्या किया है, जो शॉर्टकट माइक्रोसॉफ्ट ने Install किया था उन्हें अभी डिसेबल किया है। तो अभी हम लोग ये चेक करेंगे कि जो शॉर्टकट हमने डिसेबल किया है वो सही तरीके से हो गया है या नहीं। तो हम लोग फिर से स्टार्ट बटन के ऊपर क्लिक करेंगे, CMD टाइप करके कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करेंगे और यहाँ पे हम लोग अभी फिर से Python लिखेंगे और एंटर बटन प्रेस करेंगे। तो अब ये कहता है Python is not recognized as an internal और एक्सटर्नल कमांड। अभी यहाँ पे ये ऐप स्टोर को ओपन नहीं कर रहा है। तो इसका मतलब है कि जो शॉर्टकट था Python और माइक्रोसॉफ्ट स्टोर के बीच में वो अभी रिमूव हो गया है। तो हम लोग इसको क्लोज़ करेंगे। अभी हम लोग क्या कर सकते हैं, Python को डाउनलोड कर सकते हैं। तो हमें क्या करना है, जो भी ब्राउज़र हमारे Computer पे इंस्टॉल्ड है उसको ओपन करना है। तो यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट एज है तो मैं इसको ओपन कर देता हूँ और यहाँ पे हम लोग पहले गूगल डॉट कॉम ओपन करेंगे। यहाँ पे हम लोग सर्च करेंगे Python और यहाँ पे जब हम लोग सर्च रिज़ल्ट के ऊपर देखते हैं तो यहाँ पे एक रिज़ल्ट है जो कहता है वेलकम टू Python और यहाँ पे वेबसाइट का एड्रेस है python डॉट ऑर्ग। हम लोग इस लिंक के ऊपर क्लिक करके Python का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन करेंगे और यहाँ पे आप Python के बारे में बहुत सारे जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगर हम लोग कर्सर को ये जो डाउनलोड ऑप्शन है इसके ऊपर लेके जाते हैं तो एक और मेन्यू ओपन हो जाता है। यहाँ पे हम लोग डाउनलोड फॉर Windows ऑप्शन देख सकते हैं और यहाँ पे Python और कुछ वर्जन नंबर दिखाई दे रहा है। ये वर्जन नंबर आप इस वीडियो को कब देख रहे हैं उसके हिसाब से चेंज होता रहेगा। अभी हम लोग इसके ऊपर क्लिक करके Python को डाउनलोड करेंगे। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं Python अभी डाउनलोड हो गया है। तो अगर मैं कर्सर को ये जो फाइल डाउनलोड हुआ है इसके ऊपर लेके जाता हूँ तो एक फोल्डर जैसा आइकॉन दिखाई देता है और ये कहता है शो इन फोल्डर। अगर मैं इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ तो ये उस फोल्डर को ओपन करता है जहाँ पे जो डाउनलोडेड फाइल है उसको सेव किया जाता है। जनरली ये डाउनलोड्स फोल्डर के अंदर रहता है। तो अभी Python को Install करने के लिए हम लोग इस फाइल के ऊपर डबल क्लिक करेंगे और ये Python सेटअप विंडो को ओपन करेगा। यहाँ पे हमें एक ज़रूरी इम्पॉर्टेंट काम करना है, वो है कि यहाँ पे ये जो ऑप्शन जो कहता है add python dot E X E to path, इसको चेक करना है। इससे क्या होता है, बहुत सारे एप्लीकेशंस सही तरीके से काम करेंगे। अगर हम लोग ये ऑप्शन चेक नहीं करते हैं तो Python install होने के बाद हम लोग ये काम मैनुअली कर सकते हैं, पर यहाँ पे अगर हम लोग इसको चेक करते हैं तो वो सब काम ऑटोमेटिकली हो जाता है। ये चेक करना बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद हम लोग यहाँ पे Install now ये जो ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक करेंगे। अगर ये Install करने के लिए परमिशन माँगता है तो आप लोग इसके ऊपर क्लिक कीजिए अभी Python install हो रहा है, हमें ये Install होने तक वेट करना है। ठीक है, अभी इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो गया है और ये कहता है सेटअप वाज सक्सेसफुल। हम लोग अभी क्लोज़ के ऊपर क्लिक करके इसको क्लोज़ करेंगे। उसके बाद मैंने जो भी फोल्डर और ब्राउज़र को ओपन किया है उन सबको क्लोज़ कर देता हूँ। ठीक है, अभी Python install हो गया है। हम लोग ये चेक करेंगे कि सब कुछ सही तरीके से Install हो गया है। तो हम लोग स्टार्ट बटन के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम लोग सर्च करेंगे Python और यहाँ पे हम लोग ऐप्स के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे इस लिस्ट में आप लोग Python आईडीएलई देख सकते हैं। ये पहले भी हो सकता है, यहाँ पे आ, बाद में भी रह सकता है। अगर हम लोग इस आईडीएलई के ऊपर क्लिक करते हैं तो Python आईडीएलई यहाँ पे ओपन हो जाएगा। इसमें हम लोग Python कमांड्स राइट करके आ, उनको एग्जीक्यूट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ प्रिंट और यहाँ पे मैं कहता हूँ सक्सेस और उसके बाद अगर मैं एंटर बटन प्रेस करता हूँ तो ये कहता है सक्सेस। तो इसका मतलब है कि Python अभी सही तरीके से Install हो गया है। तो हम लोग अभी इसको क्लोज़ करेंगे। आखिर में हम लोग एक और चीज़ चेक करेंगे, वो है कि Python को Install करते वक्त हमने एक चेक बॉक्स चेक किया था जो कहता था add Python to path. हम लोग ये चेक करेंगे कि वो सही तरीके से सेट हो गया है या नहीं। तो उसके लिए हम लोग स्टार्ट बटन के ऊपर क्लिक करेंगे, CMD टाइप करेंगे, कमांड प्रॉम्प्ट आ जाएगा, उसको ओपन करेंगे और यहाँ पे हम लोग टाइप करेंगे Python space minus minus version. उसके बाद हम लोग एंटर बटन प्रेस करेंगे तो आपको यहाँ पे Python और जो भी वर्जन इंस्टॉल्ड है उसे दिखाएगा। अगर आपको यहाँ पे कुछ एरर आता है कि Python is not recognised as an internal और एक्सटर्नल कमांड, तो इसका मतलब ये है कि Python तो Install हो गया पर Path Environment Variable जो है वो सही तरीके से सेट नहीं हो गया है। अगर आपको कुछ इस तरह का मैसेज दिखता है तो उसका मतलब है कि सब कुछ सही तरीके से हो गया है। अगर यहाँ पे ये मैसेज नहीं आता है तो आपको Python इंस्टॉलेशन को Path Environment Variable में मैनुअली अपडेट करना है। उसके लिए मैंने वीडियो बनाया है, उसका लिंक मैं दे दूंगा। तो ये हुआ दोस्तों इस वीडियो के लिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं, अच्छा नहीं लगा तो डिसलाइक कर सकते हैं। अगर आप लोग कुछ कहना चाहते हैं तो कमेंट कीजिए। इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए मेरे इस चैनल पे सब्सक्राइब कीजिए।